Hey beautiful viewer, welcome back to my YouTube channel Bemisaal vlog में आपका स्वागत है और मैं स्टार्ट करता हूं आज का वीडियो। आज का वीडियो जो है वो एक viral video है और इसको लगभग छः पैंसठ लाख लोगों ने देखा है। जी हाँ, डॉक्टर रेनू रखेजा न्यूट्रिशन एक्सपर्ट, इनका कहना है कि more than three litre water is damage your health. मतलब तीन लीटर से ज़्यादा की पानी जब आप पीते हो तो आपके ये पानी आपकी kidany और हार्ट को डैमेज कर सकते हैं, ये उसके लिए खतरनाक है। तो क्या ये सही है, किस स्तर तक सही है, इसका थोड़ा facts check करते हैं और अपने स्तर से, और जो मैंने चेक किया है तो उसमें क्या मैंने पाया है तो वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। तो चलिए आज वीडियो स्टार्ट करते हैं, स्किप मत कीजिए क्योंकि बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा और बहुत कुछ समझने को मिलेगा। तो इस वीडियो को स्किप किए बिना पूरा देखिए और इसके नॉलेज हो सके आप इनहेंस आप इंक्रीज कर सकती है कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। मैम का कहना है पानी में सिर्फ हमारे बॉडी को हाइड्रेट रखता है, मतलब वाटर जो है हमारे शरीर को हाइड्रेट रखता है, बल्कि इसमें मिनरल, विटामिन और न्यूट्रिशंस रहता है जो शरीर शरीर के फंक्शंस को बैलेंस रखता है। अभी मैम कहती है दूसरे पॉइंट में, ओवर हाइड्रेशन के कारण शरीर में इलेक्ट्रोलाइट्स लेवल गिर जाता है। इसका स्तर गिरने से सिर दर्द और मांसपेशियों में कमजोरी हो जाती है। और साथ साथ में आप रोजाना अधिक पानी पीने से आपकी कोशिकाएं और ओवर सैचुरेटेड हो जाती है, क्योंकि पानी में मिनरल रेशियो को फिर से बैलेंस करने का प्रयास करती है। बात समझ रहे हैं, क्लियर है, क्रिस्टल है, आपको कुछ समझना नहीं है। समझ लीजिए जब कोशिका सैचुरेटेड होता है तो उस टाइम पे हो जाती है, तब पानी जो है वो पानी की मिनरल की रेशिया रेशियो जो है वो आपको मिनरल रेशियो वो आपको बैलेंस करने की प्रयास करता रहता है आपके इस कोशिकाओं को, ठीक है। अभी दूसरा पॉइंट इनका लेते हैं कि इलेक्ट्रोलाइट्स यानी मैग्नीशियम, पोटेशियम और सोडियम, ये होता है इलेक्ट्रोलाइट्स में। जब आपको शरीर को डिहाइड्रेशन होता है तो मेनली आपको नमक, पानी और चीनी का घोल जो दिया जाता है वो इलेक्ट्रोलाइट्स होता है, और यही पदार्थ उसमें होता है मैग्नीशियम, पोटेशियम और सोडियम, जो kidany और हार्ट के काम को सपोर्ट करता है। देखिए kidany और हार्ट जब फंक्शंस कर रही होती है ना तो इलेक्ट्रोलाइट्स उसको सपोर्ट करता है, यानी मैग्नीशियम, पोटेशियम और सोडियम उसको सपोर्ट करता है, राइट। अगर ये एक तरफ मैम क्या कर रही है, over hydration will be damage your electrolytes, तो कहीं ना कहीं अगर ओवर हाइड्रेशन ओवर हाइड्रेशन हो गया, आपने ज़्यादा पानी पी लिया तो इलेक्ट्रोलाइट्स को डैमेज करेगा। अगर इलेक्ट्रोलाइट्स को डैमेज करेगा तो डेफिनेटली वो आपको आपके हार्ट के और kidany के फंक्शन को जो सपोर्ट कर रहा है उसको कमजोर करेगा, और वो जब आपको सपोर्ट इन दोनों इन दोनों हार्ट और kidany को सपोर्ट नहीं करेगा तो फिल्ट्रेशन हो सकता है या आकरण हो सकता है जो आपके ब्लड जो है वो जब हार्ट पे पहुँचते उसको रोक सकता है फैट क्रिएट करके। तो ये सब चीज़ें आ सकती है और डेफिनेटली होगी। तो ये सब चीज़ें आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। ये हो गई कुछ बातें। अब ओवर हाइड्रेशन से क्या हो सकता है? ओवर हाइड्रेशन सिर्फ एक फंक्शन है। ओवर हाइड्रेशन अगर रेगुलर बेस पे होने लगे, मतलब रोज आप तीन लीटर से ज़्यादा पानी पीने लगे, तो वजन बढ़ जाएगा, ब्रेन फॉग होगा और सिर दर्द होना तो डेफिनेटली और मांसपेशी दर्द होना चालू हो जाएगा। तो अब क्या है कि क्या हमें पानी कैसे पीनी चाहिए? उनका कहना है कि उसी वक्त पानी पिए जब आपकी ज़रूरत हो, लाइक आपकी जब ब्रेन आपको फंक्शन करके कह रही हो कि आपको प्यास लगी है तभी आप पानी पियो, ये उनका कहना है। बाकी समय आप तरबूज, पालक या कुछ हरी सब्जियां का मदद ले जिसमें ऑलरेडी पानी की कुछ मात्रा है जो हाइड्रेट रखती है आपकी बॉडी को। साथ साथ में ज़रूरत के हिसाब से आप नारियल पानी, चाय, कॉफ़ी, जूस से भी काम चला सकते हैं और इस ये भी इसमें भी वाटर लेवल होता है जो हाइड्रेट रखती है बॉडी को। तो उनका कहना क्लियर है, रेशियो बनाए, अनुपात बनाए और अनुपात के अनुसार ले। मान लीजिए आप सुबह मतलब आपने दो लीटर पानी पिया है, साथ साथ में आप सुबह उठते हो तो दाल पीते, चाय पीते हो, दाल खाते हो, तो उसके बाद फ्रूट्स खाते हो, तरबूज खाते हो, खीरा खाते हो, कुकुम्बर खाते हो, बहुत सारी चीज़ें आप खाते हो रेगुलर बेस पे, तो उसमें भी पानी होता है और वो भी आपको हाइड्रेट करती रहती है बॉडी को। लेकिन मैम, जैसा मैंने आपको कहा था कि मुझे क्वेश्चन है आपको इस सारे बातों पर I agree with you, but doubt क्या है कि क्या यह सब चीज़ें एक लेबर क्लास जो कि रेगुलर काम कर रहा है, जिसकी स्वेटिंग बहुत ज़्यादा हो रही है बॉडी से, तो क्या उस पर भी यही चीज़ लागू कर होता है क्या? या आप ये कह सकती है कि ये ऑफिस वाले, ऑफिस बॉय जो ऑफिस में वर्क कर रहे हैं, कंप्यूटर पे बैठे हुए हैं, लैपटॉप पे बैठे हुए हैं उनके लिए, या फील्ड वर्क कर रहे हैं उनके लिए, ये तीनों में से किस पे ये लागू होता है? अगर तीन लीटर पानी एक लेबर पिएगा तो उसका शरीर से जो स्वेटिंग होता है उसके कारण उसको इलेक्ट्रोलाइट्स में जो मिनरल्स होते हैं लाइक पोटेशियम, सोडियम और मैग्नीशियम, वो बाहर आएंगे और उसका कमज़ोर शरीर पड़ेगा तो वो उसको एनर्जी नहीं मिल पाएगा, जिसके कारण वह काम नहीं कर पाएगा। ये नॉर्मल फंक्शंस है। तो क्या उसको भी तीन लीटर ही पानी पीना चाहिए या उससे ज़्यादा पीना चाहिए? डेफिनेटली मैं आपको टॉक टैग करूंगा और इसका आंसर मुझे चाहिए। एंड सेकेंड क्वेश्चन जो है मेरे तरफ से आपके लिए वो ये है कि हाइड्रेट, आपने बोला पानी, ठीक है ना मैम, तो पानी तीन लीटर से ज़्यादा जिम में भी लड़का काम कर रहा है, जिम में भी करता है, तो उसको भी सेम ही रहता है क्वांटिटी या कुछ चेंज होगा? और ये जो आप बोल रही हैं कि हाइड्रेट करने के लिए आप तरबूज खाओ और ये खाओ, तो क्या तरबूज और ये सब का कुछ अनुपात होगा जो निकालेगा? अगर मान लीजिए दो लीटर मैंने पानी पिया और एक लीटर के लिए मैं इन सब चीज़ों को लेता हूँ, तो कैसे इसका परसेंटेज कैसे, पर अनुपात कैसे निकलेगा, जरा ये समझा दीजिए।
Thank you for watching my video and please subscribe कर दे, लाइक कर दे एंड कमेंट कर दे। और इसी तरह के वीडियो के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। और facts check की बात की थी तो facts check मैं कर रहा हूँ। Ma'am please answer this questions. Thank you very much.